मयोत्त प्रदेश में योगी सरकार ने सरकार बनते ही अपराध पर कड़े कदम उठाई हैं सरकार ने सीधे तोर पर अपराधियों को प्रदेश छोड़ने या फिर जेल में रहने की हिदायती इसके साथ ही प्रदेश के विकास के लिए योगी सरकार लगातार नई-णई पहल करती नज़रा रही है इसी करी में योगी सरकार की केबिनेच मंत्री लक्षमी नारण चौधरी ने जंतन रिटीवी से खास बात चीटी सनी योगी सरकार लगातार अपराधियों के उपर नकिल कसे हुए और इस बार योगी सरकार ने लगबग 733 करोड की संपत्ती जो है वो जब्द की है उन अपराधियों की जिनों ने कब्जा कर रखी थी और हमाई साथ मोझे लक्षमि नेरान चौधरी जी मंत्री हैं कैबिन मंत्री हैं सर लगातार जो है योगी सरकार अपराधियों को लेकर बड़े सकत कदम होने 733 करोड की संपत्ती जब तो इस बार देखिए ये जैसे ही हमारी सरकार बनी थी आधनिये मुख्यमंत्री जी ने उसी समय घोशना कर दी थी कि चाहे वो आर्थे कपराधी हो या क्रिमनल हो उनके लिए जगे या तो अंदर होगी या उपर होगी जो उनका उचितिस्थान होगा वो वहाँ जाएंगे अभी साश्टो करोड की संपत्ती की जबत की जो बात कर रहे हैं ये जनता का धन है और जनता के धन या तो शरकार में रहना चीए या जनता में रहना चीए जनता के विकास के लिए लगना चाहिए तो ये एक ऐसा एतिहासिक कदम है और आगे के लिए भी ये एक ऐसी परंपरा पड़ जाएगी जिससे आर्थिक अपराधी डरेंगे ब्रश्टाचारी डरेंगे और आगे चलके कोई जंता के धनका दुर्पयोग नहीं करेगा और ब्रश्टाचार नहीं करेगा सर लगातार जो है योगी सरकार ने ये भी कहा है कि O.D.O.P. और तमाम योजनाओं से कहीं न कहीं आम जंद मानस को और बहतर जीवन देने की आज कारपेट अगर बात की तो आज शुरुवात कर रहे हैं और ब्रह दिस्तर पर कैसे देखते हैं कि इसको देखिए आदर्णिये प्रधान मंत्री जी ने एक बार नहीं अनेक बार कहा है एक देश में इस समय शर्वोत्तम सरकार उत्तर प्रदेश की काईर कर रहे हैं चाहे ओडी ओपी हो, योगी जी के नित्रत में जो भी काम हमारी शरकार के द्वारा किये जा रहे हैं, वो सब के सब एधासिक हैं, चाहे वो देव दीपावली हो, चाहे ये परेटन के काम हो, चाहे इश्वर की कृपाव ही राम मंदर बनने का काहिर हो, चाहे ओडी ओपी के द्वारा जो अधरनिये प्रधान मंतरी जी ने नारा दिया, लोकल फोर वोकल, उसका प्रचार प्रशार हो, चाहे आवाश हो, कोई भी काहिर हो, जो भी काहिर हैं, वो चार साल में अधरनिये मुक्ष मंतरी जी के नित्रत में, पूरे देश में सभी काहि प्राथविक्ताशे हुए है एक अन्तिम सवाल है कॉंग्रेस आज फिर बांदा में गाएं बचाव यात्रा जो हो निकाल रही है कैसे देखते हैं कि इसको संशर्षठ में ततकालीन कांग्रेस की प्राइम मिस्टर थी उन्होंने गोरक्षकों पे दिल्ली में गोली चलवाई जिसमें कई सो लोग मरे थे तो जिस कांग्रेश के द्रारा गोर अक्षकों पे गोली चलाई गई हों जिनमे गाय कटवाई हों, जिनके साशन में गाय कटी हों जिनके घर पे पीडी दर पीडी से गाय की पूँछ न रही हो वो लोग यह की गाय की बात करें तो बड़ा ताज्जुबसा होता है हम तो ये इश्वर से प्रार्थरा कर रहे हैं को उनको इश्वर ये ऐसी अकल दे एक वो भी एक एक गाय पालना शुरू करने कम से कम अपने घर में आदर्निय योगी जी ने इतिहास काइम किया है वो स्वैम गोरक्ष पीठा दिश्वरे हैं एक पूरे देश में कभी आजादी के बाद किसी ही सरकार ने ऐसा नहीं किया आज सेक्णों गोशालाएं हमने बनवाई हैं जिनमें आज साले पांच लाख गाय रह रही हैं अशी हजार गाय हम किसानों को दे चुके हैं वहां से आज हम कम से कम अब तक 60-70 करोड रुपे अनात गोशालाओं को दे चुके हैं भरण पोशन के लिए और इस तरह से हम कम से कम 7-8 लाख गायों का वो भरण पोशन का सरकार के द्वारा किया जा रहा है तो मैं तो यही कहूंगा एक अच्छा है यह भी योगी जी का एक प्रभाव है एक आज जिन लोगों ने गवरण च्छोकों पर गोली चलाई हों जिनों ने जिनके शाशर में गाय कटती हों आज वो कम से कम गाय की बात करने लगे काउ सफारी की चर्चा अपने करी थी कि काउ सफारी हम लेके आएंगे और क्योंकि लगाता सेर की लॉइन सफारी और तमाम चीजे होई लेकिन काउ सफारी की चर्चा इसमें कुछ हो कोरोना की वजय से यह कोड़ी नाइंटीन की वजय से उसमें काफी देर हुई वो प्रोजेक्ट विचारा धीन है और उसमें अब तेजी से काम करना शुरू करेंगे खबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए सबस्क्राइब करें जन्तन्तर टीवी और प्रेस्ट बेल इकल नेवर मिस अन्य अपदेट